Hello friends, welcome to the video जैसा कि हम लोग सब जानते हैं हमारा देश एक बड़े पेंडामिक से गुजर रहा है पूरी दुनिया ही एक पेंडामिक से गुजर रही है तो इससे चुटकारा कैसे पाया जाए, इससे कैसे बचा जाए तो इससे बचने के लिए हम लोगों को क्या करना है तो इसके लिए हम लोगों को मास्क तो पहनना ही है सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन करनी है हैंड हाईजीन को फॉलो करना है और हो सके तो डबल मास्क पहनना है इसके साथ साथ हम लोगों को अपना vaccination भी कराना है और इतना ही नहीं हम लोगों को दूसरों को मदद भी करनी है दूसरों को help भी करना है vaccination के लिए उनके Tika Current के लिए तो आज हम लोग basically इस वीडियो से क्या सिखने वाले हैं हम लोग आज सिखेंगे कि vaccination या फिर Tika Current कैसे लिया जाए तो हम लोग vaccine को कैसे online book कर सकते हैं हम लोग इस वीडियो में सिखने वाले हैं तो vaccine book करने के लिए कुछ steps होते हैं पहले हम लोगों को उनको follow करना होता है गबराये नहीं ये बहुती easy steps हैं आप लोग पटाफट vaccines को book कर सकते हो जब भी slots available होंगे तब तो इसके लिए दो steps है पहले आप लोगों को अपना registration कराना होगा यानि पंजी करना होता है और दूसरे step में आप लोगों को अपने आसपास के vaccination center में ठीक है ठीका करन केंदरों पर vaccine की booking करानी पड़ती है ठीक है दोस्तों तो हम लोग अभी detail में देखेंगे अब मैं अपने mobile की screen पर जाऊंगा और आप लोगों को बताऊंगा कि vaccine के लिए co-win portal पर कैसे registration करना है अपने आपका पंची करना है और उसके बाद vaccine की booking कैसे करनी है उसकी बारे में आप लोगों को जानकरी दूंगा बुक करने के लिए आप लोगों को क्या करना है simply आप लोगों को क्या करना है अपने browser में जाकर type करना है co-win.gov.in ठीक है जैसे ही आप लोग इस website पर जाएंगे तब आप लोगों को कुछ ऐसा interface दिखाए देगा ऐसा कुछ देखनों को मिलेगा इसके बाद आप लोगों को क क्लिक करना है ठीक है आप लोग जब उसको क्लिक करोगे तो कुछ ऐसा आप लोगों के सामने window open होगा जिसमें आप लोगों को यहाँ पर अपना number type करना है तो मैं यहाँ पर अपना number type करूँगा number type करने के बाद आप लोगों को बटन दबाना है get OTP वाला तो मेरा OTP आ चुका है छे डिजिट का OTP होगा तो मैं type कर लेता हूँ OTP type करने के बाद आप लोगों को verify and proceed यह जो blue color का बटन है उसके उपर क्लिक करना है तो जब आप उस बटन पर क्लिक करोगे तब आपके सामने कुछ ऐसा विंडो उपन होगा और यहाँ पर आप लोगों को फिर से एक विंडो दिखाई देगा जिसमें लिखा है welcome you can register four member with one mobile number ठीक है उसके बाद वापस से आप लोगों को यह blue वाला बटन दबाना है जैसा ही आप लोग वो बटन दबाओगे तो आप लोगों के सामने कुछ ऐसा विंडो उपन होगा तो उसमें आप लोगों को क्या करना है उसमें आप लोगों को photo ID proof सिलेक करना है आप लोग कुछ भी सिलेक कर सकते हो अधार कार्ड driving license pen card या फिर passport pension book कुछ भी सिलेक कर सकते easiest रहता है आप लोग अधार कार्ड को सिलेक करें उसके नीचे आप लोगों को अधार कार्ड या फिर जो भी आप लोगों ने सिलेक किया है उसका number टाइप करना है अब उसके बाद क्या करना है दूस्तो आप लोगों को अपना नाम लिखना है और फिर अपना gender सिलेक करके आप लोगों का year of birth यहाँ पर type करना है अपनी information fill करने के बाद आप लोगों को register बटन पर click करना है register करने के बाद आप लोगों को कुछ ऐसा window दिखाए देगा तो मैं यहाँ पर उपर का part blur कर दूँगा और आप लोगों को यहाँ पर नीचे दिखरा है उस पर आप लोगों को click करना है इस पर click करने के बाद आप लोग simply यहाँ पर क्या कर सकते है अपना pin code type कर सकते हो जैसे कि मेरे area का pin code है 40097 यह type करने के बाद आप लोग search करोगे तो आप लोगों को पता चल जाएगा आप लोगों के area में कहाँ पर vaccination हो रहा है मेरा state है महराश्रा और district है मुंबाई तो मैं यह select कर लूँगा और select करने के बाद आप लोगों को search button पर click करना है search करते ही आप लोगों को पता चल जाएगा कहाँ कहाँ पर कितने doses available है और आप लोगों को जब book करना होगा तब उसके उपर click करना है और booking अपनी करा लेनी है फिलाल मेरे area में कहीं पर भी vaccine available नहीं है तो आप लोगों को ऐसे ही यहाँ पर vaccination book करा लेना है तो इस वीडियो में इतना ही तो दोस्तों यह वीडियो ऐसे लोगों की साथ share करो जिन लोगों को vaccination book करना नहीं आता है और I hope आप लोगों को जब भी मौका आएगा आप लोग vaccination ज़रूर करा होगे Thank you friends, thanks for watching this video